चलिए रुख करते हैं संजय हम दिल्ली कैपिटल्स की तरफ। ये जो जोड़ी है इसको रोकना बड़ा मुश्किल होगा। ये जय वीरू जैसी जोड़ी होगी जैसा हमने देखा था <laughs> दिल्ली डेयर डेविल्स हुआ करते थे गौतम गंभीर और वीरेंद्र सहवाग की तरह। शिखर धवन और पृथ्वी शॉ की जोड़ी भी कहीं ना कहीं अब वैसे ही जलवा बिखेरने लगी है जैसा वो बिखेरते थे पहले।
और शिखर धवन का तो मैं बहुत पहले से एक बड़ा समर्थक रहा हूं, क्योंकि जिस तरह की शुरुआत उनकी हुई है, ऐसे कभी लगा नहीं कि शिखर धवन एक बहुत ही टैलेंटेड क्रिकेटर है, जैसे तेंदुलकर होते थे, विराट कोहली, अभी वी एस लक्ष्मण और वीरेंद्र सहवाग काफी लिमिटेड थे टैलेंट के मामले में, लेकिन जो क्रिकेट उन्होंने अपने आप अपने अंदर से एक्सट्रैक्ट की है, दाद देनी होगी। और मैं हमेशा मानता हूं जो प्लेयर अपने एबिलिटी के बियॉन्ड परफॉर्म करता है वो शिखर धवन ने किया है सालों से भारत के लिए आईपीएल में भी, और पिछले दो तीन सीजन जब से दिल्ली कैपिटल्स में आए हैं, उनका जो टी ट्वेंटी परफॉर्मेंस है has touch the sky. Strike rate बहुत बढ़िया, बड़े बड़े रन्स बना रहे, पिछले मैच में भी सौ बनाते और फिर दो आईपीएल में उनके ऑलरेडी तीन हंड्रेड्स होते। तो शिखर धवन एक डिपेंडेबल प्लेयर है, लंबी पारी खेलेंगे। शॉ ने बहुत अच्छी शुरुआत की है, थोड़े से मुझे लगता है कि फर्क लग रहा है उनके अप्रोच में, लेकिन टाइम बताएगा कि अगर ये कंसिस्टेंसी वो बरकरार रखे जो पहले मैच में उन्होंने जो प्रॉमिस दी, दिखाई, तो फिर शॉ और धवन की जोड़ी, आपने जैसे कहा जय और वीरू की जोड़ी जैसे होगी।
हम्म। बिल्कुल, गौतम गंभीर और वीरेंद्र सहवाग ने कुछ ऐसा ही कमाल किया था, प्लेऑफ तक पहुंचाया था अपनी टीम को। इसमें कोई शक नहीं है कि पृथ्वी शॉ जो फॉर्म लेकर आए हैं वो सैयद मुश्ताक अली से, और जिस तरीके से वो खेल रहे हैं लगातार मुंबई से जो उन्होंने परफॉर्मेंस किया लाजवाब, और यही चीज यहां पर भी देखने को मिली।
हजारे
और अगर दिल्ली कैपिटल्स की बात की जाए, कुछ अच्छे प्लेयर्स दिल्ली कैपिटल्स में, खासकर हम बात करें दो विदेशी खिलाड़ी और जबरदस्त परफॉर्मेंस है उनका, अगर हम बात करें स्टोइनिस की और क्रिस वोक्स की।
Chris Woakes T twenty form लेके नहीं आए थे आईपीएल में, बहुत ही क्लासिकल प्योर टेस्ट बॉलर जैसे है उनकी स्टाइल। टी ट्वेंटी में इतना बड़ा रेपुटेशन नहीं है उनका, लेकिन पिछले मैच में बहुत ही अच्छी उन्होंने गेंदबाज गेंदबाजी की, न्यू बॉल के साथ स्विंग कराया, बहुत जल्दी एक उनको विकेट भी लिया अपनी टीम को। तो क्रिस वोक्स खेलेंगे जरूर और वो वही रोल खेलेंगे, शायद न्यू बॉल के साथ दो ओवर करेंगे और एक दो अर्ली विकेट्स लेने की कोशिश करेंगे, तो ये इनका काम रहेगा। आ, लेकिन आ, बाकी बताए तो स्टोइनिस है, डेंजरस प्लेयर है, अगर बल्ला उनका चलता है तो डेढ़ सौ दो सौ के स्ट्राइक रेट से वो चल सकते हैं और गेंदबाजी भी करने के काबिल है, लेकिन गेंदबाजी इंडिया में अब तक उनकी इतनी चल नहीं रही है। पिछले मैच में भी उनको ट्राई किया, बहुत मार पड़ी, तो स्टोइनिस से और भी उम्मीद होगी दिल्ली कैपिटल्स को।
बिल्कुल, और रबाडा आज टीम में होंगे तो रबाडा की जगह आप किसको बाहर देख रहे हैं, टॉम करन को?
टॉम करन, ये बहुत ही सिंपल सा एक डी सिलेक्शन होगा कि टॉम करन को बाहर रखेंगे और रबाडा आ जाएंगे।
इससे कितनी मजबूती आप लगता है कि डीसी की और बढ़ेगी यहां पर संजय, क्योंकि एक बहुत ही जबरदस्त बॉलर है कागिजो रबाडा की, तो जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, उस तरीके का बॉलर है।
बहुत फर्क पड़ेगा क्योंकि टॉम करन थोड़ा स्ट्रगल कर गए। जब वो इंग्लैंड की तरफ से भी खेल रहे थे, India England T twenty series और fifty over series, white ball series में खेले, तब भी थोड़े से कम पड़े जो क्वालिटी परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेड थी उनसे। तो रबाडा आने के बाद मुझे लगता है बहुत फर्क पड़ेगा। एक तो रबाडा की खासियत है कि विकेट्स लेते हैं, स्टार्ट में शायद एक या दो और डेथ में हमेशा विकेट्स लेते हैं, तो बहुत बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा रबाडा आने के वजह से। टॉम करन बाहर और रबाडा, यानी ऑलमोस्ट 20-30% टीम का वैल्यू और जीतने के चांसेस बढ़ते हैं।
तो बॉलिंग की बात हो रही है तो एक और बॉलिंग पर ही सवाल दाग देता हूं आपसे। बॉलिंग कैसी दिख रही है, बॉलिंग में संतुलन कैसा दिख रहा है आपको दिल्ली कैपिटल्स के संजय?
पांच बॉलर्स है और एक एक्स्ट्रा बॉलर उनके पास है। अगर देखे तो बॉलिंग ऑप्शन देखिए, आवेश खान खेल सकते हैं, अमित मिश्रा है, अश्विन है, रबाडा है, स्टोइनिस है और वोक्स है।